दोस्तों, अगर आप भी canada जाना चाहते हैं जॉब्स के लिए, canada में जाके सेटल होना चाहते हैं और आपको ये पता नहीं है कि कैसे हमें canada में जॉब मिलेगी या कोई और भी रास्ते हैं जिससे कि हम canada तक पहुंच सकें, canada का जो सपना है वो पूरा कर सकें, canada में हम सेटल हो सकें, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन सा ये रास्ता है जिसके तहत आप canada जा कर के अपना लाइफ को चेंज कर सकते हैं, अपना जीवन को एक नया आयाम दे सकते हैं। दोस्तों, तो वीडियो में आखिर तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं हर दिन लेके आता हूं आप लोगों के लिए, क्योंकि ये आपका करियर का सवाल है। दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, Canada best way to go Canada, यानी कि canada जाने का जो सही रास्ता और आसान रास्ता है, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। वैसे तो canada जाने के लिए बहुत सारा गवर्नमेंट का प्रोग्राम है और इसके लिए मैंने प्रीवियसली बहुत सारा वीडियो भी लेकर आया है दोस्तों। मुझे पता नहीं है शायद आपने देखा नहीं देखा। अगर आप एक कैनेडियन जॉब सीकर हैं, canada जाने के इच्छुक हैं, तो मेरा प्रीवियस वीडियो को भी जरूर जाके देखें। प्लेलिस्ट में जाकर canada ऑप्शन में जाएं और सारा वीडियो देखें, आपको समझ में आएगा। आज मैं आपको दो रास्ते बताने वाला हूं जिससे आप canada पहुंच सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएट हैं दोस्तों, जो पहला बता रहा हूं, अगर आप ग्रेजुएट हैं, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम में हो, चाहे आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस हो, या कोई भी मैनेजमेंट प्रोग्राम आपने किया हो, लेकिन बैचलर डिग्री होना चाहिए। अगर आपने बैचलर डिग्री किया है तो आप PR के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बशर्ते इसमें होगा क्या, आपके पास मिनिमम तीन से चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। आप ग्रेजुएट हो, साथ ही साथ आपका तीन चार साल का एक्सपीरियंस हो और आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखें, जब आप अप्लाई करते हैं तो आपको लिखना पड़ेगा आईएल्स एग्जाम, क्योंकि आप ग्रेजुएट हैं, ठीक है, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप अच्छा खासा जॉब ले सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको आईएल्स एग्जाम देना होगा। आईएल्स एग्जाम देने के साथ साथ आपने जितना भी कंपनी में काम किया है प्रीवियसली, ठीक है, पहला जो भी कंपनी में काम किया है उनसे अच्छा खासा रिलेशंस रखना है, क्योंकि जब आप फॉर्म फिलअप करते हैं दोस्तों PR के लिए, तो आपका जो भी प्रीवियस कंपनी है वहाँ रेफरेंस के लिए ईमेल जाता है अबाउट योर कैरेक्टर, कि आप कैसे थे, कैसे काम करते थे, आपका बिहेवियर कैसा है, सब कुछ, ठीक है। तो आपका जो प्रीवियसली कंपनी या मैनेजर या एचआर जो भी होंगे उनको एक ईमेल आता है और वो थर्ड कंपनी कराती है, ठीक है, जहां पर वो आपके बारे में लिख के देते हैं। शायद आपको भी वो इन्फॉर्म करते हैं, क्योंकि आपका प्रीवियस कंपनी है तो आपको डेफिनेटली इन्फॉर्म करेंगे कि हमारे पास एक ईमेल आया है, और वो हर समय अच्छा ही लिखते हैं। लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है कि आप जो प्रीवियस कंपनी में काम कर रहे हो वहाँ पर आप अपने जो एच ओ डीज़ हैं उनको रिक्वेस्ट ज़रूर करें कि सर मैंने पीआर के लिए अप्लाई किया है और आपको ईमेल आने वाला है, अगर ईमेल आए तो देख लेना, यानी कि अच्छा लिख के भेज देना। हालांकि कोई कभी किसी के बारे में गलत लिखता नहीं है, लेकिन कौन जानता है यार, ह्यूमन बीइंग है, ठीक है। तो एक बार रिक्वेस्ट जरूर कर देना। तो इस तरह से आप पीआर के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ये सबसे बेहतरीन तरीका है दोस्तों। इसमें खर्चा बहुत कम होता है, ढाई लाख से तीन लाख रुपए के अंदर आपको पीआर मिल जाता है, इससे ज़्यादा रुपये खर्चा नहीं होता, ठीक है। अब इतना रुपये तो कोई छोटा छोटा देश में लग जा रहा है, अगर आप canada जैसे कंट्री में जा रहे हैं और ढाई तीन लाख में हो जा रहा है तो कितना अच्छी बात है, है कि नहीं। तो अगर आप ग्रेजुएट हैं, एक्सपीरियंस्ड हैं, तो आपको पीआर ही अप्लाई करना चाहिए। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के भी सेम प्रोसेस है, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं canada के बारे में, ठीक है। तो एक प्रोसेस है। दूसरा है दोस्तों, अगर आप जस्ट ग्रेजुएट हैं, आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप जा सकते हैं स्टडी वीज़ा में। एक बेहतरीन तरीका है दोस्तों, जहां पर आप अप्लाई करके अपना लाइफ को एक नया मुकाम दे सकते हैं। हालांकि पढ़ाई में खर्चा ज़्यादा लगता है, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ हैं, यूनिवर्सिटी में आपका चार्जेस जो है दोस्तों ज़्यादा लगता है, लेकिन आपको बहुत बड़ा ज़्यादा बड़ा यूनिवर्सिटी में नहीं जाना है, ठीक है, क्योंकि आपको फंडिंग भी करना है ना। तो ज़्यादा बड़ा यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो जितना बड़ा यूनिवर्सिटी में जाएंगे उतना ज़्यादा आपको फंडिंग करना पड़ेगा। तो उससे अच्छा है कि भाई एक मीडियम सा अच्छा सा देख के यूनिवर्सिटी चयन कर लीजिए, वो भी आपका कोर्स के हिसाब से, ठीक है। और आप स्कॉलरशिप भी मिलता है बाय द वे, अगर आपने अच्छा खासा किया है, अगर आपने सीबीएसई से पढ़ाई किया हो, आईसीएसई से पढ़ाई किया हो, आईसीएसई या सीबीएसई, ठीक है, अगर इससे पढ़ाई किए हो अलग से पॉइंट मिलता है। अगर आपने इंग्लिश लैंग्वेज से पढ़ाई किए हो, ठीक है, तो इसके लिए अलग से पॉइंट्स मिलते हैं। अगर आप ग्रेजुएट हो तो इसके लिए अलग से पॉइंट्स मिलते हैं। अगर आप कोई इंटरनेशनल कंपनी में काम किए हों, ठीक है, अगर मैं होटल की बात करूं तो जैसे एलॉफ्ट है, ला मेरिडियन है, सेंट रेजिस है, अगर उनके ब्रांड की बात करूं तो मैरियट है, हिल्टन है, ठीक है, तो इस तरह के अगर ब्रांड में आप काम किए हों तो आपको अच्छा खासा पॉइंट्स मिलता है और जाने के लिए बहुत आसान होता है। वैसे मैं हर किसी को ये सजेस्ट करता हूं, अगर आपको स्टडी में भी जाना है दोस्तों तो पहले ग्रेजुएट ग्रेजुएशन कर लीजिए। ग्रेजुएशन करने के बाद इंडिया में एक साल काम कीजिए अच्छा खासा कंपनी में, ठीक है, और उसी दौरान आप स्टडी के लिए अप्लाई कीजिए, क्योंकि उसमें भी रेफरेंस चेक ले आता है। और अगर वो कंपनी के भेजते हैं, इंटरनेशनल कंपनी को, ठीक है, उसका एक कोड नंबर रहता है, तो उसमें बहुत आसानी हो जाती है और आपका जो वीज़ा है वो अप्रूवल होने के लिए हंड्रेड एंड वन परसेंट चांस रहता है।
तो इस तरह से आप CANADA पहुंच सकते हैं। आगे बता रहा हूं मैं आपको कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायर पड़ती है दोस्त। दोस्तों जो सबसे पहला डॉक्यूमेंट है वो है पासपोर्ट। इसके अलावा पड़ेगा आपको ECA यानी education credential assessment, proof of funds, language test scores result. जैसे कि मैंने आपको कहा था पहले ही कि आइल्स एग्जाम में स्कोर अच्छा खासा लाना चाहिए, ठीक है। उसका एक बैंड होता है, बैंड में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि किसको कितना चाहिए होगा। Offer letter from a employer from Canada, ठीक है, एक ऑफर लेटर होना चाहिए आपके पास। प्रोविंशियल नॉमिनेशन सर्टिफिकेट्स या फिर आप कहें territorial certificate of nomination, marriage certificate और डाइवोर्स सर्टिफिकेट अगर जरूरत पड़ता है तो। आपका पर्सनल रेफरेंस कोड एक होना चाहिए, यानी कि your personal reference code, express entry profile number, job seeker validation code, medical report एक चाहिए होगा, birth certificate, photographs, police verification report और letter of recommendation from previous employer. तो मैंने जो कहा letter of recommendation from previous employer, ठीक है, जब आप देते हैं तो वहीं पर ही वो ईमेल रिवर्स करते हैं आपका एम्प्लॉयर को कि आपका बिहेवियर कैसा था, आप जब काम के दौरान आप कैसे थे, सब कुछ डिटेल्स मांगते हैं उनसे। और यहीं पर बहुत लोग रिजेक्ट हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि मैंने पहले कहा ना ह्यूमन बीइंग है यार, कौन क्या लिख रहा है वो कैसे पता चलेगा, लेकिन आपको करना क्या है, उनको रिक्वेस्ट एक बार जरूर कर देना है। तो दोस्तों ये था दो रास्ते जिसके तहत आप CANADA पहुंच सकते हैं बहुत आसान से, ठीक है। मैंने कहा अगर आप ग्रेजुएट हैं, ठीक है, PR के लिए अप्लाई करें। CANADA में आपको हर तरह का जॉब मिलता है। अगर आप एक ग्रेजुएट हैं, एक साल काम करें इंडिया में या कहीं और काम करें, बट इंटरनेशनल कंपनी में काम करें दोस्तों, आपको आसानी से अच्छा अच्छा यूनिवर्सिटीज़ विथ स्कॉलरशिप मिल जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ को ध्यान रखें और CANADA के लिए अप्लाई करें। बेस्ट ऑफ लक आपका करियर के लिए। हम विश करते हैं कि आप जल्द से जल्द आपका जो भी मंजिल है वहाँ तक पहुँचें। So thank you so much for watching. मिलते हैं इसी तरह का एक नया वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दे इजाज़त। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।